नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जिस वीडियो पर मैं रिएक्शन करने जा रहा हूं और जिस वीडियो को मैं आप लोगों के साथ देखूंगा, वो दरअसल मैंने क्या किया है कि एक ही सब्जेक्ट पर दो वीडियोस थे। आप सबको पता है कि बांग्लादेश ने हेल्प ऑफर की, इंडिया की तरफ से भी कहा गया, संकेत दिए गए कि हम हेल्प कर सकते हैं पाकिस्तान को फ्लड विक्टिम्स के लिए, लेकिन पाकिस्तान ने रिजेक्ट कर दिया, बोला कि नहीं हम नहीं लेंगे जी मदद। तो इस पर सना अमजद का भी वीडियो है और इस पर रियल एंटरटेनमेंट टीवी वाले सोहेब का भी वीडियो है। तो मैंने दोनों वीडियोस में से कुछ कुछ जो अच्छे जवाब मुझे लगे हैं जिन पर बात की जा सकती है वो मैंने कर लिया, क्योंकि अगर दोनों वीडियो एक साथ करता तो बहुत ज़्यादा एक डेढ़ घंटे का वीडियो हो जाता, एक घंटे से ऊपर का वीडियो हो जाता, तो ये मुमकिन नहीं था क्योंकि वीडियो इतना लंबा करना भी ठीक नहीं है। तो मैंने कोशिश की है कि जो बेस्ट पार्ट है वो ले लिया जाए और उस पर बात की जाए। तो चलिए देखते हैं कि भाई क्या कहना है लोगों का।
बांग्लादेश ने पाकिस्तान को इस जो सैलाबी सूरत हाल है उसमें हेल्प करने की कोशिश की, एक लाख पैंतालीस हज़ार डॉलर डोनेशन करना चाहे, लेकिन पाकिस्तान ने रिजेक्ट कर दिया। पाकिस्तान ने उनकी हेल्प लेने से साफ इनकार कर दिया, जिस पर बांग्लादेश का मीडिया ये कह रहा है कि पाकिस्तान को अपने ग्लोबल इमेज की फ़िक्र थी कि वो मुल्क जो हमसे टूट कर अलग हुआ, हम उससे हेल्प कैसे ले सकते हैं। आप क्या कहेंगे इस सारे मामले पर?
ये बचकाना फैसला है, ये उन सस्ते मुशीरों का फैसला है जो बेसिकली वो स्कूल ऑफ थॉट देते हैं कि आपने इनसे डोनेशन नहीं लेनी, यानी कि फिर अब वही बात हुई ना, आपने उन यहूदियों से डोनेशन लेनी है, आपने उन इसराइलियों से डोनेशन लेनी है, वो जो आपके पड़ोस में है। आप एक एक तरफ आप बात करते हो सफारती ताल्लुकात की, मतलब वो जो पड़ोस में बैठा है उसको आप रिफ्यूज़ कर रहे हो, तो ये जिस जिसका भी ये फैसला है वो थर्ड क्लास फैसला है। देखें, हमसाए हमसायों का ख्याल रखते हैं, कल को जब बांग्लादेश पर मुश्किल वक्त आएगा फिर यही पाकिस्तानी खड़े होंगे। वो जो मशरकी पाकिस्तान है वहाँ आज भी हमारा दिल धड़कता है, वो वहाँ पे आज भी हमारी हमारी सोचें वहाँ पर, पर परवान चढ़ती हैं। तो I think ये तो बेस्ट मौका था कि अगर उनकी जानिब से एक कंडोलेंस आ रही थी हम उसको एक्सेप्ट करते और फिर कल को हम उनका उनके बाजू बनते, कल को हम उनकी पावर बनते।
आपको लगता है ये ईगो प्रॉब्लम है, पाकिस्तान को कोई ईगो फील हो, ईगो हर्ट हो रहा था?
मैं दो दिन पहले मैं कराची था और मेरे ऊपर से ऐसे मैंने देखा यूएसए का तैयारा गुजरा है, सही है, मतलब आप दस हजार किलोमीटर दूर से अगर एड आ रही है तो वो आप ले रहे हो, और पड़ोसी अगर आपकी हेल्प कर रहा है वो नहीं ले रहे हो। दुनिया नहीं कहेगी कैसे पागल लोग हैं ये।
ईगो हर्ट हो रही है हमारी।
यार ईगो की बात नहीं है, ईगो हर्ट की बात नहीं है, मतलब ये कि यार आपको इस इस मौके पे आपको इस तरह का जो जो क्रॉस बैरियर है वो नहीं लगाना चाहिए। बाकी ईगो तो आपकी उस वक्त भी हर्ट हर्ट होनी चाहिए और हो रही है कि जब आपके पास कुछ भी नहीं है अपने लोगों को प्रोवाइड करने के लिए और आप एक दफ़ा फिर आप कह रहे हैं <laughs> नहीं नहीं मैं भीख नहीं मांगने आया, बस ये थोड़ी सी मजबूरी है।
तो ईगो तो आपकी ऑलरेडी
इंटरनेशनल फॉर्म पे खड़े होके शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि हमारी मदद करें, लेकिन हमारा हमसाया मुल्क भारत भी हमारी मदद के लिए तैयार है, बांग्लादेश हमारी मदद के लिए तैयार है, लेकिन हम साफ साफ चिट्टा इनकार कर रहे हैं कि भाई हमें आपकी मदद नहीं चाहिए।
सना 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 सना, आप पाँच हज़ार से ज़ायद वीडियोस बना चुकी हैं और लोगों के Reactions ले चुकी हैं, आप तो लोगों से कुछ उगलवा भी चुकी हैं। सना आप देखेंगे यही तो टाइम है यार अपने हमसायों के साथ अच्छे ताल्लुकात बिल्ड करने का कि जब आप मुश्किल सूरत हाल में हैं तो हमसाया अगर आपके साथ खड़ा होने को तो उसको बोलें thank you बोलें, बाहें खोलें, उसको welcome करें, आगे चलें यार। हम फिर उसी ईगो प्रॉब्लम में हम हम पड़े हुए हैं, दुनिया आगे बढ़ रही है। देखें only wealth wins every war, जबकि आपके पास वो है नहीं। आप इंडिया की बात कर रहे हैं, इंडिया की जितनी जितनी IT IT की जो जो उन उनकी जो सालाना उन, उनकी जो इनकम है वो शायद आपका आपके पूरे साल का I think उसके उसमें पूरे पूरा बजट
पांचवी बड़ी इकॉनमी बन चुका है इंडिया, यूके को पीछे छोड़कर।
सही है सही है। अब वो टाइम आ गया है कि जब आपकी यूथ इमर्ज हो, जब आपकी इमर्जिंग यूथ बने, इमर्जिंग टेक्नोलॉजी हो, इमर्जिंग थॉट्स हो, और इस इमर्जिंग थॉट्स के अंदर जब आपके पास इस तरह की चीप थॉट्स होंगी कि हमसाया आपकी हेल्प करने वाला है, वो आपके लिए खुद पानी लेके आए, यार पी ले प्यास है, आप कह रहे हो नहीं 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 प्यास से मर जाऊंगा, भूख से मर जाऊंगा, मैं मैं सेहत के फुकदान में मैं जी लूंगा, तुमसे मैंने हेल्प ली हेल्प नहीं ली, दुनिया नहीं कहेगी पागल के बच्चे।
मेरे ख्याल में।
आ, मुझे याद आ रहा है कि ये तो पाकिस्तान की सियासत की फितरत है। मुझे याद आ रहा है कि जुल्फिकार अली भुट्टो ने क्या कहा था, याद है आपको, कि घास की रोटी खाएंगे लेकिन एटम बम बनाएंगे, याद है ना? तो पूरे पाकिस्तान को अब घास खाने की नौबत आ चुकी है और वो घास ही खा रही है एक तरह से। तो ये है जलन, ये है जिद, ये है कट्टरवाद। आप जिद में हो कि अच्छा इंडिया इंडिया ने ये कर लिया, मैं भी ये करके दिखाऊंगा। तो आपने जिद में आके एटम बम तो बना लिया, लेकिन उस एटम बम से क्या भर पा रहे हो पेट अपने लोगों का? घास ही खिला रहे हो। सही कहा था आपने, बिल्कुल भविष्य देखा था जुल्फिकार अली भुट्टो ने, और आज वही हो रहा है। लेकिन नहीं, इंडिया से मदद नहीं लेंगे। मत लो भाई मदद, मैं तो कहता हूं कि इंडिया को मदद ऑफर करनी भी नहीं चाहिए थी, क्योंकि आप लोग बहुत स्वार्थी, सेल्फिश लोग हो। जब आप लोगों को जरूरत पड़ती है, जब आप लोग परेशान हो जाते हो, जब आप लोग मुसीबतों से घिरे होते हो, तब आपको याद आता है कि नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है मदद लेने में, दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहिए, ऐसे करना चाहिए, वैसे करना चाहिए। और जैसे ही पेट भर जाएगा ना, वैसे ही वार करने को तैयार हो जाओगे। और ये मैं ऐसे नहीं कह रहा हूं, ये तो इतिहास रहा है ना भाई आपका। इतिहास को झुठलाया नहीं जा सकता, इसलिए इतिहास से सबक सीखना है। और भारत ने इतिहास से सबक सीख लिया है, भारत ने अब बहुत कुछ बदल दिया है और इसका असर दिख रहा है।
ये बिल्कुल गलत फ़ैसला है, हमें डोनेशन ले लेनी चाहिए थी। देखें, इस मुसीबत की घड़ी में अगर बांग्लादेश हमारी हेल्प पे हेल्प के लिए आता है या इंडिया आता है तो हमें बिल्कुल खुले दिल से उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। देखें, ये अल्लाह की तरफ से एक आफ़त है। जो लोग ये इनकार कर रहे हैं उन्होंने तो शायद उन इलाकों का दौरा भी नहीं किया, सिर्फ हेलीकॉप्टर से देखा है। वहाँ पे फूड की कमी है। अभी नेक्स्ट आने वाले दिनों के अंदर ठंड सर्दी आ रही है, तब उनको कंबल की बाकी चीज़ों की ज़रूरत होगी। लोगों के विलेजेस के विलेज बल्कि सिटीज़ के सिटीज़ तबाह हो गए हैं। तो इनको अब मेरा ख्याल है कि ईगो से निकल के ना अब दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहिए।
नरेंद्र मोदी ने भी कुछ दिन पहले पाकिस्तान के हालात पर जो है वो इजहार अफसोस किया और इमदाद के लिए कहा, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से कोई जवाब नहीं गया। अब हमने बांग्लादेश को भी साफ इनकार कर दिया है, तो हम फिर किससे मदद चाह रहे हैं? हम किससे किसके इंतज़ार में हैं? कौन हमारी आके मदद करेगा?
एक्चुअली ये लोग यूएसए से चाह रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल के मुताबिक इनको इंडिया, अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश जो हमारे इर्द गिर्द के हमसाया ममालिक हैं, हमारी जब ट्रेड इनके साथ बढ़ेगी, हमारे इनके साथ रिलेशन अच्छे होंगे, तब भी हमारा कंट्री आगे बढ़ेगा, ठीक है ना। अब हम लोग जो यूएसए कहता है हम वो लोग वही करते हैं, ठीक है। अब हम लोग इमदाद के लिए भी उसके पास भागे जा रहे हैं। अगर जो भी कंट्री हमें दे रहा है, हमारे साथ अगर कंधे के साथ कंधा मिला के चलना चाह रहा है, तो हमें उसको एक्सेप्ट करना चाहिए।
देखिए, ये है कि हमें बजाय इसके कि हम लोग बांग्लादेश से सीखें कि किस तरह उन्होंने अपनी इकॉनमी को ग्रो किया और उस लेवल पे आके खड़े हो गए कि पाकिस्तान जैसे मुल्क को वो एड दे, दे रहे हैं, तो बजाय इसके कि हमें उनकी पॉजिटिव चीज़ों से सीखने की बजाय हम जो है वो कॉन्टीन्यूसली सफारती लिहाज से अपने ताल्लुकात अपने नेबर्स के साथ ख़राब करते चले जा रहे हैं, करते चले जा रहे हैं अपने हम हमसाया ममालिक के साथ। आम मीटिंग्स के अंदर हम लोग एक चीज़ यूज़ करते थे कि जी टके की वैल्यू नहीं है, किसी बंदे की कोई टके की औकात नहीं है, ये टके को एक इंतहाई जो है ना वो डिसग्रेस वैल्यू समझा जाता था और आज जो है ना वो टका पाकिस्तान के ढाई रुपए के बराबर है।
लेकिन जब इंडिया कह रहा है कि भाई हम मदद करते हैं, बांग्लादेश कह रहा है हम मदद कर रहे हैं, तो हम उन्हें ना तो कोई जवाब दे रहे हैं, और अगर जवाब दे रहे हैं तो कह रहे हैं साफ साफ इनकार।
देखिए, अब इन चीज़ों से निकल आना चाहिए, ठीक है, कि आप कब तक जो है ना वो अपने जो है ना अफ़गानिस्तान के साथ, आप इंडिया के साथ या बांग्लादेश के साथ या ईरान के साथ, आई थिंक इन चीज़ों से निकल के अब हमें कोई पॉजिटिव चीज़ की तरफ आना चाहिए, ठीक है, कि बजाय इसके कि हम जो है ना वो वेस्टर्न वहाँ पे जाके आउट ऑफ एशिया जाके हम लोग जो है ना वो उनसे भीख मांगते फिरें या मदद मांगते फिरें, तो हमें चाहिए कि एशियन जो ममालिक हैं इनके साथ को ताल्लुकात इतने बेहतर करें कि अगर खुदा ना खास्ता किसी भी मुल्क के ऊपर कोई मुश्किल सूरत हाल आती है, तो आज अगर पाकिस्तान के ऊपर मुश्किल सिचुएशन है तो अगर नेबर्स हमारे कह रहे हैं कि हम हेल्प करते हैं तो हमें हेल्प कर लेनी चाहिए, हमें इस चीज़ को वो इनकार नहीं करना चाहिए।
आपको ये लगता नहीं है कि पाकिस्तान की यहाँ पर ईगो हर्ट हो रही है बांग्लादेश जैसे मुल्क से हेल्प लेते हुए?
भाई ईगो शीगो से कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। आप जो है ना वो आप साथ मिल के रहें, अब भाई हैं वो हमारे भाई हैं, हमारा दिल धड़कता है, कल उन पे कोई मुश्किल आएगी तो डेफिनेटली हम लोग उनके साथ खड़े होंगे।
मेरा मानना भी यही है कि हमें हमारे हमसाए ममालिक से मदद ले लेनी चाहिए, चाहे वो इंडिया हो या फिर बांग्लादेश। आपके इस बारे में क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं नीचे दिए गए comment सेक्शन में। इसी के साथ मुझे इजाज़त दें, पर जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।
दोस्तों वीडियो एक पार्ट खत्म हो गया, सना वाला वीडियो खत्म हो गया, पूरा वीडियो नहीं ले पाया क्योंकि ले नहीं सकता था मैं पूरा वीडियो। अच्छा देखिए, आप कह रहे हो कि जी संबंध अच्छे करने चाहिए, भारत के साथ अच्छे संबंध करने चाहिए। मैं बताता हूं कि संबंध क्यों अच्छे नहीं हो सकते। अब मैं आपको एक तस्वीर दिखाता हूं, एक वीडियो दिखाता हूं, और इस वीडियो को पूरे हिंदुस्तान ने देखा है, पूरी दुनिया ने देखा है। ये वीडियो है ब्रिटेन के लेसेस्टर का, जहां पर पाकिस्तानी गुंडों ने, इस्लामिक गुंडों ने वहां पर जाकर मंदिर का झंडा तोड़ा, वहां पर जाकर तोड़फोड़ की। वहां पर इस समय हिंदुओं को डराया जा रहा है पाकिस्तानी मुस्लिम कम्युनिटी द्वारा, उनको धमकाया जा रहा है, खुलेआम उनको मारने की धमकी दी जा रही है, और ये सब हो रहा है और ये पूरी दुनिया देख रही है, पूरा इंडिया देख रहा है। तो ये मत सोचिए कि आप इधर से कहेंगे कि जी हम संबंध अच्छे करते हैं और उधर जाके आपके ही लोग ऐसा करेंगे तो ये संबंध अच्छे नहीं होंगे। और ये पूरा हिंदुस्तान 140 करोड़ लोग देखे हैं, हिंदुस्तान में रहने वाले भी और हिंदुस्तान के बाहर रहने वाले भी हिंदुस्तानी, और इसका जवाब जरूर मिलेगा आपको, और जवाब मिल रहा है, बहुत बुरा मिलेगा आपको। वैसे ही आइसोलेट कर दिया गया है अभी, और आप आइसोलेट हो गए। इसे लेकर मैंने एक ट्वीट भी किया था और उसमें मैंने ये लिखा था कि पाकिस्तान को जितना पाकिस्तान के लोगों ने बर्बाद किया है उतना उनका कोई दुश्मन देश भी नहीं कर सकता, कोई नहीं कर सकता। पाकिस्तानी खुद अपने देश के दुश्मन हैं। इस समय जब पूरे पाकिस्तान को सबसे ज्यादा मदद की जरूरत है, आपके यहां के पाकिस्तानी ब्रिटेन में इंडियन, इंडियन भी नहीं कहूंगा, हिंदूज के खिलाफ आप ऐसे काम कर रहे हो। आप एक बार इसको उल्टा कर दो, आप सोचो कि किसी मस्जिद पर जाकर किसी हिंदू ने ऐसा कर दिया होता तो क्या होता। इस समय पूरी, पूरा पाकिस्तान इस समय उसको गालियां दे रहा होता, भला बुरा कह रहा होता और बिल्कुल कहता कि ऐसा कैसे हो सकता है, वैसे कैसे हो सकता है। लेकिन जो आपने किया है ना, हिंदू समुदाय पूरी शांति के साथ देख रहा है और इसका जवाब हमें पता है ना, हम जवाब ऐसे नहीं देते आप लोगों की तरह। आप लोगों में तो है ना, एक बार हमने पिन मारा, आप एकदम उग्र हो जाते हो, आपकी जो असल चेहरा आपका दिखने लगता है। हिंदुस्तानी ऐसा नहीं करते। हिंदुस्तानी आपको तगड़े तरीके से, प्रॉपर तरीके से जवाब देंगे, और वो जवाब ऐसा देंगे ना कि आपकी पुश्तें याद रखेंगी, पुश्तें। अभी तो पाकिस्तान का 75 साल में जो हाल हुआ है ना, वो इसी नफरत की वजह से हुआ है। ये जो टू नेशन थ्योरी थी मुसलमान और हिंदू, इस नफरत की वजह से हुआ है जो अभी पाकिस्तान का हाल है। इस समय पाकिस्तान दर दर भीख मांगने को मजबूर है ना, वो इसी नफरत की वजह है, इसी नफरत का नतीजा है। और ये नफरत आप जितना बढ़ाओगे, हमारा फायदा है यार। आप जितना करोगे ना, पूरी दुनिया देखेगी, पूरी दुनिया समझेगी कि आप लोग किस तरह के इंसान हो, क्या करते हो। वैसे ही गेट आउट पाकिस्तानीज ऑलरेडी स्टार्टेड हो चुका है, टर्की में, ब्रिटेन में, ग्रीस में और भी कई देशों में, इटली में। अब धीरे धीरे हर जगह ये आएगा क्योंकि आप लोग की हरकतें ऐसी हैं।
बताइए, ब्रिटेन में शांतिपूर्वक रह रहे हैं हिंदू समुदाय, उनको आप जाके धमका रहे हो इस्लाम के नाम पर? करो करो, कोई बात नहीं, करो आप, आपकी हरकतें देख रही हैं और आपको सजा मिलेगी, ऊपर वाला ही आपको सजा देगा, चिंता मत करो, ऊपर वाला ही सजा देगा आपको। चलिए अगला वीडियो देखते हैं।
जो फॉरेन कंट्री से हमें एड आ रही है, जो पैसे आ रहे हैं या जो भी ऐसे हमारी हेल्प कर रहे हैं, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे, हमें एड लेनी चाहिए या नहीं?
जी बिल्कुल, देखें ना, ये पाकिस्तान आपको पता है गरीब मुल्क है, जिस तरह हिंदुस्तान है उसी तरह पाकिस्तान भी एक गरीब मुल्क है, लेकिन हिंदुस्तान से तगड़ा है अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें यह है कि
हिंदुस्तान, देखें हमारा टॉपिक और
क्या? <laughs> अबे दिमाग कहीं गिरवी रख के आए हो या है ही नहीं भेजे में दिमाग? हिंदुस्तान गरीब मुल्क है। अबे अब कंपेयर मत करो पाकिस्तान को हिंदुस्तान से, तुम्हारी औकात नहीं है। इन्हीं सब बातों पे ना मुझे भी गुस्सा आ जाता है। औकात देखो अपनी पहले। चार सौ, साढ़े चार सौ बिलियन इकोनॉमी का देश बात कर रहा है कि साढ़े तीन ट्रिलियन इकोनॉमी वाले देश को गरीब कह रहा है। दुनिया भर में आप भीख भीख मांगते हो, आपके पीएम दुनिया भर में घूम घूम के भीख मांग रहे हैं कि दे दो भैया कुछ पैसे दे दो, कुछ पैसे दे दो। इंडिया के पीएम नहीं मांगते भीख। आपके पीएम कह रहे हैं कि जी हमारे पास तो पैसे नहीं है, सरकार चलाने को पैसे नहीं, आईएमएफ के आगे लेट गए हैं। आपके एक मंत्री हैं, उनके मुताबिक तो आईएमएफ के आगे आप लोग नाच रहे हैं उसके सुरों पर। इस सोच से बाहर निकलो। खैर नहीं नहीं बाहर मत निकलो भाई, इसी सोच में रहो, इस सोच से हमारा फायदा है, इसी सोच में रहो भाई प्लीज। गलती हो गई मेरे मुंह से निकल गया कि बाहर निकलो, इसी सोच में रहो। आप उस शुतुरमुर्ग की तरह हो जिसने रेत में अपनी जमीन फंसा रखी है और उसको लगता है कि उसके आगे पीछे कोई खतरा नहीं है, जबकि वो खतरे के बीच में है। तो आपकी हालत उसी शुतुरमुर्ग की है। नहीं मानना है मत मानो, आपकी मर्जी है भाई। जो कुछ भी हो रहा है वो आपके देश के साथ हो रहा है ना। रुपए रुपए को मोहताज हो तो आपका देश है ना। चार सौ रुपए किलो टमाटर खा रहे हो तो वो आपका देश है ना। करो भाई, बढ़िया है, जिद में रहो, इसी जिद में, इसी जिद में रहो, इसी बुलबुले में फंसे रहो, हमारा काम चलता रहेगा भैया, बढ़िया।
है, लेकिन यह है कि हिंदुस्तान से इकॉनमी वाइज हम बहुत पीछे हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल। अच्छा, उसमें ये है, वहाँ जो सियासतदान है, वहाँ हमारे इलाके के जो बड़े हैं वहाँ सड़कों पे बैठे हुए हैं टोले लेके, हमारे तक पहुँच नहीं दे रहे। हम कच्चे के इलाके अंदर आठ आठ किलोमीटर अंदर तक है। आज हमारे पास अपना आईडी कार्ड बेचारा दे गया, कहता मैं वहाँ हमारे वाले ट्रक करें, हम अंदर बहुत रुल गए हैं।
टॉपिक खास तौर पे ये है कि जो दूसरे ममालिक, दूसरे कंट्री से एड आ रही है वो हमें लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए?
अगर दूसरे मुल्कों से जो तो इस्लामी मुल्क है जिनके साथ जायज़ है, जिस तरह फ्रांस से एड आई है, हमारा नहीं थी, क्योंकि उसने नामूस रिसालत के हवाले से हम एक इस्लामी जमात है, हम उस कंट्री को ना मानते हैं, उसके साथ हम जंग को भी तैयार थे, क्योंकि नामूस रिसालत का मसला एक ऐसा सेंसिटिव मसला है कि उस बांग्लादेश की बात करें
बांग्लादेश की बात करें, उन्होंने बाकायदा पैसे भेजे हैं, हमने रिजेक्ट कर दिए हैं। बांग्लादेश तो इस्लामिक कंट्री है, इधर आपका क्या लॉजिक है? इधर
बिल्कुल ये तो गलत है ना, ये गलत किया उन्होंने, अगर वापस कर दिया तो वो अपनी फिर अना परस्ती के लिए या अपनी कोई ज़ाती रंजिशें हैं जिस वजह से उन्होंने ना किया।
दो नुकसान होंगे, एक नुकसान तो ये है हमें पैसों का नुकसान हो गया मुश्किल वक्त में, दूसरे नंबर पर रिलेशन ख़राब हो गया, देखें तल्लुक़ ख़राब हो उन्होंने हमारे हेल्प के लिए, एक ताउन के लिए हमारे साथ इस तरीके से स्टेप लिया और हमने उन्हें वापस कर दिया, उनकी इंसल्ट नहीं।
बिल्कुल ऐसे बिल्कुल ऐसे ताल्लुक़ ख़राब हो गया, बिल्कुल ऐसा ही है। हज़रत यहाँ ना एशिया को, एशिया की जो है ना वो छोड़ के या गैर जो दूसरे ममालिक है ना, जिस तरह अमेरिका है, इधर है, यूएसए है, तो उनसे तो खुश होकर हाथ भी चूम के लेते हैं उनसे।
कि प्राइम मिनिस्टर ने भी बोला था कि हम इस मुश्किल वक्त में देखेंगे हेल्प करने की, किसी ना किसी तरीके से हेल्प करेंगे, ठीक है।
कोशिश करें,
तो आपको नहीं लगता वो अगर पॉजिटिव वे में हमारे साथ आगे बढ़ रहे थे तो हमें बढ़ना चाहिए?
बढ़ना चाहिए था, बिल्कुल बढ़ना चाहिए था।
बांग्लादेश ने हमें एड दी बाकायदा तौर पर एक लाख पैंतालीस हज़ार डॉलर, हमने वो रिजेक्ट कर दी। बांग्लादेश तो इस्लामिक कंट्री भी है, हमारा नेबर कंट्री भी है, फिर भी हमने ये ऑफ़र रिजेक्ट कर दी। इस मुश्किल के वक्त में क्या समझते हैं? एक तरफ हमारे प्राइम मिनिस्टर या हमारी गवर्नमेंट खुद कंट्रीज़ की ए, मतलब उन्हें रिक्वेस्ट कर रही है कि हमें एड दी जाए, हमें हेल्प किया जाए, दूसरी तरफ हम रिजेक्ट कर रहे हैं। क्या क्या ख्याल है, ये बेहतर चीज़ है या नहीं?
ये तो हमारे सफारती ताल्लुकात के ऊपर है ना कि उनके हमारे साथ सफारती ताल्लुकात कैसे हैं, क्योंकि वो एक ब्लॉक में है, मसलन के जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है कि वो जो है इंडिया के साथ काफ़ी मसलन के उनकी है, उस वजह से जो है ये सफारती ताल्लुकात की वजह से रिजेक्ट हुई होगी। है तो हमारा इस्लामी मुल्क ही है, मन के हमसे ही वो बना है, तो उनके अंदर भी थोड़ी सी हमारे ख़िलाफ़ नफ़रत तो थोड़ी सी है। मैं
नफ़रत भी, अच्छा एक तरफ हम कह रहे हैं नफ़रत है, दूसरी तरफ वो एड दे रहे हैं, हम रिजेक्ट कर रहे हैं। नज़र तो ये आ रहा है कि शायद हमारे माइंड में कोई नफ़रत है। देखें ना, पॉजिटिव साइन तो उन्होंने भेजा,
पॉजिटिव साइन तो उन्होंने भेजा, लेकिन कुछ नेगेटिव साइन भी उन्होंने दिए हुए हैं कि जैसे जो जब बांग्लादेश अलहदा हुआ था, उन्होंने कुछ जो दूसरी जमात के बंदे थे उनको फांसियाँ दी हैं। ये सफारती ताल्लुकात की वजह से हुआ होगा, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है।
तो इस आ, ए, अभी थोड़ी देर पहले आप कह रहे थे कि देखें मुस्लिम कंट्रीज़ ने तो हमारी हेल्प की है, इसके अलावा नॉन मुस्लिम्स ने भी हेल्प की है, इंसानियत का जज्बा है उनके अंदर, ह्यूमैनिटी है उनके अंदर। तो फिर हम हमें तो इस तरह के मौके पर यह नहीं देखना चाहिए कि बांग्लादेश ने दिया। इंडिया की अगर बात करें, उनके प्राइम मिनिस्टर ने भी ये साइन दिया था, प्रॉपर अनाउंस नहीं था किया, लेकिन साइन दिया था कि हम इस मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की हेल्प करने का सोचेंगे, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं गया।
जी बिल्कुल, यही मैं कह रहा था कि सबसे पहले है इंसानियत का रिश्ता। अगर सफारती ताल्लुकात हमारे उनसे अच्छे हैं या नहीं हैं, लेकिन इस वक्त हम मुसीबत में थे, उन्होंने एक अच्छा कदम उठाया था हमारी तरफ, हमें उसको एक्सेप्ट करना चाहिए था, उनको अप्रिशिएट करना चाहिए था।
एक स्टेप उन्होंने उठाया था, हम एक पॉजिटिव उठाते, फिर अगर वो कुछ करते तो हम गिला भी करते।
जी जी, मैं भी यही कह रहा हूँ कि उनका स्टेप जो था वो बहुत अच्छा था, हमें उनको अप्रिशिएट करना चाहिए था। उसके बाद देखा जाता है कि अभी सफारती ताल्लुकात हमने अच्छे रखने या नहीं रखने, वो एक अलहदा इशू, अलहदा मैटर था, वो बाद की बाद में देखा जाना था।
ज़्यादातर जनरल पब्लिक की बात की जाए, हर कोई यही कह रहा है कि देखें इंसानियत के तौर पे अगर किसी ने हेल्प की है तो हमें हेल्प लेनी चाहिए थी, लेकिन मेरी समझ से बाहर है, अवाम की समझ से बाहर है कि हमने वो, आपको क्या लगता है हमने जो हमारी गवर्नमेंट ने रिजेक्ट कर दी है, आपको क्या लगता है क्या वजह होगी इसके पीछे?
और जिनके ख़िलाफ़ हमेशा हम बोलते रहते हैं, उन्हें तो हम घर घर जाके कह रहे हैं जी हमें दे, हमें दे, हमें दे।
और हमारे अपने मुल्क के लोगों ने दिया है। ये जो बांग्लादेश है ये हमारे अपने लोग हैं।
ऐसा करना नहीं चाहिए क्योंकि जिनको ज़रूरत है उनके पास एक रुपया भी नहीं है। ये एक एक रुपया भी कीमती है लेकिन वो अपने ईगो के सेटिस्फाई करने के लिए वापस भेज दिया उन लोगों ने।
ठीक है। एक दूसरी तरफ तो अक्सर लोग ये कहते हैं जी हम नॉन मुस्लिम कंट्री से नहीं लेंगे, ये बांग्लादेश तो है भी इस्लामिक कंट्री, एक एक एग्जाम्पल है।
ऐसा ही है।
वैसे तो नॉन मुस्लिम से भी लेनी चाहिए, मुश्किल वक्त में इंसानियत सबसे पहले होनी चाहिए।
बिल्कुल इंसानियत पहले होनी चाहिए लेकिन ये लोग कर क्या रहे हैं कुछ समझ नहीं आ रही।
हमने जो एड रिजेक्ट की है या इंडिया की बात की जाए, उनके प्राइम मिनिस्टर ने बोला कि हम हेल्प करेंगे, पर इसके बारे में सोचेंगे, लेकिन यहाँ से कोई पॉजिटिव साइन नहीं गया। बांग्लादेश की एड हमने प्रॉपर रिजेक्ट कर दी, तो एक तो हमारा नुकसान हुआ एड के हवाले से। दूसरे नंबर पे जो मैं समझता हूँ बेसिक नुकसान ये हुआ कि हमारे रिलेशन उनके साथ ख़राब हो जाएंगे। कल को जब हमें उनकी ज़रूरत होगी तब वो ये सोचकर हमारी हेल्प नहीं करेंगे कि ये हमारी हेल्प रिजेक्ट कर चुके हैं, हमारी इंसल्ट कर चुके हैं। फिर कल को हम ये कहते अच्छे नहीं लगेंगे कि बांग्लादेश हमारे साथ अच्छा बिहेव नहीं कर रहा, इंडिया हमारे साथ अच्छा बिहेव नहीं कर रहा। जब वो अच्छा बिहेव करते हैं तब हमें चाहिए कि हम आगे से उसका पॉजिटिव रिस्पांस दें। ये मेरी पर्सनल ओपिनियन थी, आप में से कोई इसे एग्री भी कर सकता है और डिसएग्री भी कर सकता है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट, अल्लाह हाफिज़।
तो दोस्तों वीडियो ख़त्म हो गया और आपने देखा आ, कई तरह के लोगों की राय देखी आपने। देखिए, संबंध अच्छे कब थे? न भारत पाकिस्तान के संबंध पिछले पचहत्तर साल में कभी अच्छे रहे हैं, न बांग्लादेश पाकिस्तान के संबंध कभी पिछले पचहत्तर साल, पचास साल में क्या, पचहत्तर साल में अच्छे रहे हैं। पचहत्तर साल इसलिए कहूंगा, मैं बताता हूं इसकी वजह। बांग्लादेश के लोगों की और बांग्लादेश के सरकार की मैं इस मामले में तारीफ करना चाहूंगा। उनको ये कहना चाहूंगा कि आप लोगों ने बहुत अच्छा कदम उठाया था इंसानियत के नाते। चलिए, इस्लामिक मुल्क है, ये है, वो है, वो भी एक फैक्टर है, लेकिन इंसानियत के नाते भी आप लोगों ने बहुत अच्छा कदम उठाया था। ये क्यों कह रहा हूं मैं? क्योंकि ये भूल कर कि आज से 50 साल पहले पाकिस्तान की सेना ने कितना बड़ा नरसंहार किया था, जेनोसाइड किया था। और ये जेनोसाइड बांग्लादेश ने नहीं कहा था, ये जेनोसाइड पाकिस्तान के एक पत्रकार ने इस बात का खुलासा किया था कि ऑपरेशन सर्चलाइट के आ, के मद्देनजर पाकिस्तानी सेना किस तरह से बंगालियों को मार रही है, उनका कत्लेआम कर रही है, बांग्लादेश की महिलाओं का रेप कर रही है। और आज ये लोग कहते हैं कि बांग्लादेश वाले हमारे भाई हैं। अरे भाई होते तो आपने उनको हक उसी वक्त दिया होता और आज बांग्लादेश आपसे अलग नहीं हुआ होता अगर आपने उनका हक दिया होता। आप लोगों ने उन पर जुल्म किए हैं, आप लोगों ने उन पर अत्याचार किए हैं, आप लोगों ने जो पैसे कमा के आपको दे रहा था उनके पैसे आप लोगों ने हड़प कर लिए और उसके बदले आप लोगों ने वहां पे सुविधाएं नहीं दी इस पाकिस्तान में। आप आज भाई कहते हैं, बांग्लादेशी कभी भूलेगा नहीं पाकिस्तान का वो जुल्म। और जो बांग्लादेशी ये भूल रहा है ना, वो सोच लीजिए कि पाकिस्तान की जो हालत हो रही है वही बांग्लादेश की भी हो जाएगी अगर आप भूल गए कि पाकिस्तान ने आपके साथ क्या किया था।
तो खून पसीने से जो आपने आज़ादी कमाई है, जो खून और लाखों लोगों की जान देकर जो आज़ादी कमाई है, उसे गवाइए मत। लेकिन हाँ, इस बात के लिए मैं आपकी तारीफ करूंगा कि आपने इंसानियत के नाते मदद भेजी। लेकिन देखिए पाकिस्तान ने क्या किया। पाकिस्तान ने वही किया जो उसने 1971 में कर रहा था, वो जिद कि तुम लोग छोटे लोग हो, तुम लोग हमसे कमतर हो, तुम बंगाली हमारे बराबरी कैसे कर सकते हो। आज अगर मुजीबुर रहमान को अगर उन्होंने उस समय हक दे दिया होता इलेक्शन जीतने के बाद, तो आज शायद हो सकता था कि ईस्ट पाकिस्तान पाकिस्तान में ही रहता, बांग्लादेश नहीं बनता। लेकिन नहीं, पाकिस्तान की ये फितरत है, वो कमतर लोगों को अपने साथ नहीं बिठाते।
आज तक बच्चों की टेक्स्ट बुक्स उठाएं, ईस्ट पाकिस्तान बांग्लादेश क्यों बना था, हकाइक गायब है। ये मैं कहता हूं ये ना करो, वरना बांग्लादेश बनते रहेंगे।
तो हमने मजाक बना के कि ये छोटे हैं, ये काले हैं, हम बड़े हैं, हम ताकतवर हैं, ये देखो कहाँ से आए हैं, ना इनको बोलना आता है, इनके अंदर से बू आती है।
नहीं आप नहीं आप कुदरतुल्लाह शहाब, शहाब नामा उसका नाम है, ये उस वक्त बहुत जूनियर थे एज अ ब्यूरोक्रेट, तो कैबिनेट मीटिंग के ये नो मिनट्स वगैरह ले रहे थे।
सर ये सारी चीज़ें हमने।
तो बंगाल अमेरिका से कोई खैरात आई सैनिटरी के सामान की सूरत में, बंगाली वुज़रा ने कहा कि इसमें से हम भी दे दो, तो वेस्ट पाकिस्तान के सारे जो थे ना मुशटंडे कैबिनेट में, वो हंस पड़े खिलखिला के, और उन्होंने उनको रेडिक्यूल करना शुरू कर दिया और ये कहा कि तुम्हें तो रफा हाजत के लिए केलों के झुंड के पीछे बैठ जाया करो, तुमने क्या करने हैं कमोड और ये सिंक वगैरह। कि एक बंदा आता है पाकिस्तान, इसकी तरक्की देख के बंगाली खुश होता है और ये होता है और वो होता है, और बिलाखिर वो सजदा देता है सड़क पे, तो एंड वो करता है, कंक्लूड करता है वो शॉर्ट स्टोरी कि मुझे सड़क से पटसन की खुशबू आई, मतलब ये कि हमारा खून चूस के ये यहां डेवलपमेंट कर रहे हैं। तो।
और इसी जिद की वजह से, इसी ईगो प्रॉब्लम की वजह से उन्होंने आपकी इंसल्ट की है। मैं तो कहूंगा बांग्लादेश के, पूरे बांग्लादेश और बांग्लादेश की आवाम की को बेइज्जत किया है पाकिस्तान ने। आप लोगों ने सब कुछ भुलाकर, सब कुछ एक साइड रखकर इंसानियत को देखते हुए मदद भेजी, लेकिन उन लोगों ने वही किया जो 1971 में और उससे पहले कर रहे थे वो बांग्ला बंगालियों के साथ। उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। ये तौहीन की है बांग्लादेश के लोगों की, बांग्लादेश के आवाम की विचारों की, बांग्लादेश की, मैं कहूंगा कि जो अच्छी अच्छे मन से उन्होंने भेजा था उसकी तौहीन की है पाकिस्तान ने। पाकिस्तान ने बेइज्जत किया है बांग्लादेश को। अब बांग्लादेशी सोचे कि उन्हें क्या करना है। बाकी रही इंडिया की बात, तो देखिए इंडिया ने भी इंसानियत के नाते संकेत दिए थे, लेकिन जो कुछ भी हो रहा है और पूरी दुनिया में जिस तरह से पाकिस्तान आ, कर रहा है, उसके मुताबिक तो यही है कि मदद उदद अब बिल्कुल नहीं भेजी जानी चाहिए। मैं भी इस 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 इसमें था कि इंसानियत के नाते मदद भेजनी चाहिए, लोग मर रहे हैं वहां पे, गलती उनकी है, कहीं ना कहीं उनकी गलती है क्योंकि उन्होंने ऐसी सरकार चुनी। लेकिन अब मुझे लगता है कि बिल्कुल नहीं भेजनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान ऑलरेडी बांग्लादेश को बेइज्जत कर चुका है। अगर हमने कहा भी तो हो सकता है कि वो हमें भी मना कर देगा, तो अपनी बेइज्जती कराने का कोई फायदा है नहीं।
और इसलिए चुपचाप रहना चाहिए और उनको उनके हाल पे छोड़ दिया जाए। जो किया है, जो फसल बोई है, वो फसल काटेंगे, जैसा किया है वैसा फल पाएंगे। और अगर उन्होंने गलत रास्ते पे चल रहे हैं और अगर उन्हें लगता है कि आप उसकी बातें सुनिए आपने कि नॉन मुस्लिम और ये और वो और ऐसा वैसा, तो फ्रांस से जो चीजें आती हैं आपके यहाँ क्यों यूज कर रहे हो? फ्रांस की सबमरीन है क्यों यूज कर रहे हो? वापस कर दो, तोड़ दो, उड़ा दो, बम से धमाका करके उड़ा दो, तब तो शर्म नहीं आएगी आपको, तब तो आपका मुसल्लम ईमान आएगा नहीं सामने। खैर, तो कुल जमा बात यही है। लेकिन मुझे भी लगता है कि इंसानियत के नाते जो है मुझे देखकर थोड़ा दुख हो रहा है, थोड़ा क्या बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है कि वहाँ के लोग मर रहे हैं, खाने के लिए नहीं है, भुखमरी नहीं है, लेकिन पाकिस्तान की कुछ आवाम ऐसी है जो जिद में अभी भी अड़ी है, नहीं हम तो भारत से बेहतर हैं, भले ही मतलब उसके निचले पायदान पे भी नहीं है, जहां जितना ऊपर भारत पहुंच चुका है उसके निचले पायदान पे भी नहीं है, तब भी लेकिन ये अकड़ है, जिद है, तो करो भाई। जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।